हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने Eduteria के बुक से बिहार दरोगा मुख्य परीक्षा, बिहार दारोगा मेंस के लिए जो हम लोगों ने Practice Set स्टार्ट कर रखा है, उस सीरीज में आज आगे बढ़ते हुए हम लोग देखेंगे Practice Set नंबर 4। इससे पहले Practice Set नंबर 3 तक जो है वो ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। इसका अगर आप लोगों को pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम और WhatsApp Group join कर सकते हैं, वहाँ इसका pdf जो है वो प्रोवाइड करवा दिया जा चुका है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि जनगणना 2011 के आधार अनुसार सर्वाधिक साक्षरता दर वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन है। देखिए, सर्वाधिक साक्षरता दर तो जो है वो केरल का है 94%, लेकिन यहाँ आपसे पूछ रहा है केंद्र शासित प्रदेश कौन है, तो वो है लक्षद्वीप, जिसका साक्षरता दर है 91.8%। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, लक्षद्वीप। अगर न्यूनतम की बात करता है तो राज्यों में अगर बात करेगा तो न्यूनतम जो है वो बिहार का है, और अगर केंद्र शासित प्रदेश में अगर बात करेगा तो वो दादर एंड नगर हवेली का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2, जनगणना 2011 के अनुसार बिहार के किस जिले में सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात पाया गया है? तो सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात जो है वो बिहार के किशनगंज जिले में है, और न्यूनतम अगर शिशु लिंगा लिंगानुपात अगर पूछता है तो वो वैशाली में पाया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, किशनगंज में न्यूनतम जो है वो वैशाली में है। वहीं अगर बिहार में शिशु लिंगानुपात की अगर बात करते हैं तो वो 935 है, और सिर्फ और सिर्फ अगर लिंगानुपात पूछता है, शिशु नहीं पूछता है, तो वो बिहार में 918 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, ISFR 2021 रिपोर्ट के अनुसार बिहार में सबसे कम वन आवरण वाला जिला कौन सा है? तो वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार जो सबसे कम वन आवरण वाला जो जिला है वो शेखपुरा है, और सर्वाधिक वन आवरण वाला अगर जिला पूछेगा तो वो कैमूर है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टी, शेखपुरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, एशियाई विकास बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो एशियाई विकास बैंक की स्थापना 1966 में किया गया था, और इसकी राजधानी जो है सॉरी इसकी जो मुख्यालय है वो फिलीपींस की राजधानी मनीला में स्थित है, और इसके कुल जो सदस्य देश हैं वो है 68। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, 1966। आगे कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। राज चलैया समिति, इसका संबंध था कर सुधार से, ये बिल्कुल सही है। रेखा समिति अप्रत्यक्ष कर से संबंधित, ये भी बिल्कुल सही है। गई पोलिया समिति बैंकिंग सेवा सुधार से, ये भी संबंधित सही है। खुसरो समिति औद्योगिक साख, ये गलत है क्योंकि खुसरो संबंधी का संबंध औद्योगिक साख से नहीं बल्कि कृषि साख से था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर 6, कह रहा है मुद्रास्फीति के में मुद्रा के मूल्य पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो मूल्य गिर जाता है, हाँ यही बिल्कुल मूल्य गिर जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, मुद्रास्फीति वह स्थिति है जब मुद्रा का मूल्य जो है वो गिर जाता है और वस्तुओं की कीमतें जो हैं वो बढ़ जाती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, बैंकिंग से संबंधित ग्राहकों की शिकायतों के समाधान हेतु बैंकिंग लोकपाल योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो बैंकिंग लोकपाल योजना की शुरुआत जो है वो उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया था और फिर इस योजना में दो बार 2006 और दो हज़ार, दो हज़ार दो और 2006 में संशोधन किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ पंचानवे। ये एक्चुअली बैंकिंग ढांचा को बेहतर बनाने और ग्राहकों की समस्या से समाधान हेतु 14 जून उन्नीस सौ पंचानवे को बैंकिंग लोकपाल योजना की शुरुआत जो है वो किया गया था। बैंकिंग लोकपाल की नियुक्ति जो है वो भारत का जो रिजर्व बैंक है, भारतीय रिजर्व बैंक, उसके द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, कम आय वाले परिवारों एवं छोटे व्यवसाय को व्यापक वित्तीय सेवाएं उपलब्ध कराने हेतु किस समिति का गठन किया गया है? तो यह किया गया है नचिकेत मोर समिति का। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, नचिकेत मोर समिति का संबंध जो है वो निम्न आय वाले परिवारों एवं छोटे व्यवसायों को व्यापक वित्तीय सेवाएं उपलब्ध कराना है। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं उर्जित पटेल समिति की, तो इसका संबंध जो है वो मौद्रिक नीति ढांचे के विश्लेषण हेतु इसका संबंध था। और अगर बिमल जलान समिति की अगर बात करते हैं तो नए बैंकों को परमिट देने हेतु समीक्षा से संबंधित था बिमल जलान समिति। आगे है कि कृषि एवं ग्रामीण विकास हेतु ऋण प्रदान करने वाली देश की शीर्षस्थ संख्या कौन है, संस्था कौन है? तो वो है नाबार्ड, जिसका फुल फॉर्म होता है national bank for agriculture and rural development, जिसकी स्थापना जो है वो 12 जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को और हेडक्वार्टर जो है वो मुंबई में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी नाबार्ड। आगे है कि दिए गए विकल्पों में से कौन जो है वो प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है, मतलब अप्रत्यक्ष कर है। अप्रत्यक्ष कर किसको कहा जाता है? वैसे कर जिसके वास्तविक बोझ को विवर्तित किया जा सकता है उसको अप्रत्यक्ष कर कहा जाता है। जैसे कि सेवा कर जो है वो भारत में अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी सेवा कर। भारत में सेवा कर की जो शुरुआत है वो उन्नीस सौ पंचानवे से किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, सिंधु घाटी सभ्यता के किस एकमात्र नगर के घरों के दरवाजे जो है वो मुख्य सड़क की ओर खुलते थे? एक्चुअली देखिए सिंधु घाटी सभ्यता में जो मोस्टली नगरों में घरों के दरवाजे जो है वो पीछे की ओर खुलते थे, लेकिन लोथल एकमात्र ऐसा नगर था जहां घरों के दरवाजे जो है वो मुख्य सड़क की ओर खुलते थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Lothal. Lothal जो है वो गुजरात में भोगवा नदी के किनारे स्थित एक बंदरगाह शहर था और चावल के दाने का प्रथम साक्ष्य भी जो है वो लोथल से ही प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अशोक के किस शिलालेख में धम्म की व्याख्या की गई है? तो धम्म की व्याख्या जो है वो ग्यारहवें शिलालेख में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी ग्यारहवें शिलालेख में। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं चौथे शिलालेख की, तो चौथे शिलालेख में भेरी घोष की जगह धम्म घोष की घोषणा की गई है। पांचवें शिलालेख की अगर बात करते हैं तो इसमें धर्म महामात्रों की नियुक्ति के विषय में जानकारी मिलता है और सातवें और आठवें शिलालेख में अशोक की तीर्थ यात्राओं का उल्लेख जो है वो किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कांची के कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो कांची के कैलाश मंदिर का निर्माण जो है वो पल्लव शासक था नरसिंह वर्मन द्वितीय, उसके द्वारा करवाया गया था, जिसको कि राज सिद्धेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। और इसी मंदिर से के निर्माण से द्रविड़ स्थापत्य कला की शुरुआत भी हुई थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Narasimha Varman द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इब्न बतूता किस शासक के शासनकाल में भारत आया था? तो इब्न बतूता जो है वो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में लगभग तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में भारत आया था। यह एक अफीर की यात्री था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Muhammad bin Tughlaq. फिर मोहम्मद बिन तुगलक जो था वो इसे दिल्ली का काजी नियुक्त करता है और फिर तेरह सौ बयालीस ईस्वी में इसे अपना राजदूत बनाकर चीन भी भेजता है। इब्न बतूता से याद रखिएगा, इसकी एक यात्रा वृत्तांत है जिसका नाम है रेहला। ठीक है, तो यह रेहला नामक एक पुस्तक की भी रचना किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विजयनगर साम्राज्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन जो है वो असत्य है, उसकी पहचान करना है आपको। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर एवं बुक्का के द्वारा किया गया था, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है कृष्णदेव राय के दरबार में तेलुगु साहित्य के आठ सर्वश्रेष्ठ कवि रहते थे जिनको अष्टदिग्गज कहा जाता था, ये भी बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है देवराय प्रथम को जगबेटकर कहा जाता है, ये गलत है क्योंकि देवराय द्वितीय को जगबेटकर कहा जाता था जिसका मतलब होता था हाथियों का शिकारी। और आप लोगों को याद होगा एक फारसी राजदूत था अब्दुल रज्जाक, वो भी जो देवराय द्वितीय के शासनकाल में ही विजयनगर आया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question कह रहा है कि मुगल काल के संबंध में निम्नलिखित में से असत्य जोड़े की पहचान कीजिए। जहांगीर का जन्म फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश, ये बिल्कुल सही है। अकबर का जन्म अमरकोट पाकिस्तान, ये बिल्कुल सही है। औरंगजेब का जन्म दाहोद गुजरात, ये सही है। तानसेन का जन्म भोपाल मध्य प्रदेश, ये गलत है क्योंकि तानसेन का जन्म जो है वो पंद्रह सौ छह ईस्वी में ग्वालियर में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था और तानसेन का जो असली नाम है वो रामतनु पांडे था। और अकबर जो था वो तानसेन को कंठ भरण बानी विलास की उपाधि भी दिया था। और अकबर के दरबार में आने से पहले तानसेन जो था वो रीवा के राजा रामचंद्र के दरबार में रहता था। तो ये सब कुछ ध्यान रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऐसे होगा, वो होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, कबूलियत एवं पट्टा प्रथा की शुरुआत जो है वो किसके द्वारा किया गया था? तो कबूलियत एवं पट्टा प्रथा की शुरुआत जो है वो शेरशाह के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Sher Shah Suri. Sher Shah से और भी चीज़ें याद रखिएगा, इसने भूमि की माप हेतु बत्तीस अंक वाला एक सिकंदरी गज और सन की डंडी का प्रयोग किया था। इसने एक सौ अठहत्तर ग्रेन चांदी का रुपया और तीन सौ अस्सी ग्रेन तांबे का दाम चलवाया था। इसने सासाराम के नज़दीक रोहतासगढ़ के दुर्ग का भी निर्माण करवाया था। साथ ही साथ डाक प्रथा का प्रचलन भी जो है वो शेरशाह के द्वारा ही किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, कह रहा है कि भारत में डचों के द्वारा प्रथम कारखाना की स्थापना कहाँ की गई थी? तो डचों जो है वो भारत में अपना पहला कारखाना सोलह सौ पाँच में मसूलीपट्टनम में स्थापित किए थे।
तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, मसूलीपट्टनम। याद रखिएगा, डचों ने भारत में प्रथम बार औद्योगिक वेतन भोगी भी रखे थे और डचों का भारत में अंतिम रूप से पतन जो है वो 1759 को अंग्रेजों और डचों के बीच में जो बेदरा का युद्ध हुआ था उससे हुआ था। आगे कह रहा है कि भारत में सर्वप्रथम सहायक संधि का प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? देखिए, ऐसे सहायक संधि का पद्धति की शुरुआत जो है वो लॉर्ड वेलेजली के द्वारा किया गया था, लेकिन भारत में इस पद्धति का प्रयोग जो है वो सर्वप्रथम फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले के द्वारा। और सहायक संधि करने वाला जो प्रथम राज्य था वो था हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सूची एक और सूची दो को सुमेलित करना है, एक साइड विद्रोह है और दूसरे साइड नेतृत्वकर्ता दिया गया है। कह रहा है खोंड, खोंड की अगर बात करते हैं तो खोंड विद्रोह के जो नेतृत्वकर्ता थे वो थे चक्र बिसोई। उसके बाद है चोरो विद्रोह, इसके नेतृत्व करता थे भूषण सिंह। रामोसी विद्रोह चितर सिंह, खासी विद्रोह राजा तीरथ सिंह। तो ये सब सामने सामने ही लिखा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर 21, कह रहा है चंपारण आंदोलन के संबंध में असत्य कथन की पहचान कीजिए। चंपारण में किसानों को अपनी जमीन के तीन बटा इक्कीसवें हिस्से पर नील की खेती करना जो है वो अनिवार्य है, यही गलत है, क्योंकि ये तीन बटा इक्कीस नहीं था, तीन बटे बीसवें हिस्से पर नील की खेती जो है वो करना अनिवार्य था। उसके बाद आगे कह रहे हैं चंपारण आंदोलन के समय गांधी जी के साथ महादेव देसाई भी थे, यह सही है। जुलाई 1917 में चंपारण एग्रियन कमेटी का गठन किया गया था, यह भी बिल्कुल सही है। किसानों से वसूली की गई राशि का 25% वापस किया गया था, यह भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। याद रखिएगा भारत में सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग भी जो है वो 1917 में चंपारण बिहार से ही किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, कह रहा है कि भारत में 1920 में अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना जो है वो कहाँ पे हुई थी? तो 1920 में बम्बई में हुई थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, बम्बई में हुई थी। और इसके प्रथम अध्यक्ष जो थे वो लाला लाजपत राय थे। और भारत में अगर देखा जाए तो प्रथम आधुनिक श्रम संघ की स्थापना जो है वो बीपी वाडिया के द्वारा मद्रास श्रमिक संघ के रूप में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा जो है वो सुमेलित नहीं है? आर्य समाज 1875, ये बिल्कुल सही है। यंग बंगाल आंदोलन 1828, ये बिल्कुल सही है। देवबंद स्कूल 1860 गलत है, क्योंकि देवबंद स्कूल की स्थापना जो है वो अठारह सौ छियासठ सड़सठ में उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में मोहम्मद कासिम नानौतवी और रशीद अहमद गंगोही के द्वारा किया गया था। यह संस्था जो था वो विद्यार्थियों को इस्लाम धर्म के प्रचार प्रसार करने हेतु तैयार करता था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर 24, कह रहा है किस आंदोलन के समय तिलक स्वराज फंड की स्थापना की गई थी? तो यह किया गया था असहयोग आंदोलन के दौरान। देखिए उन्नीस सौ ईस्वी में, उन्नीस सौ बीस ईस्वी में असहयोग आंदोलन के खर्च की पूर्ति हेतु तिलक स्वराज फंड की स्थापना की गई थी और इसमें जो है वो लोगों के द्वारा 1 करोड़ रुपए से भी अधिक रुपए जो है वो जमा किए गए थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, असहयोग आंदोलन। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन नेता जो थे वो उनको सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन में गिरफ्तार किया गया था, तो वो थे मोहम्मद अली।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किन के प्रयासों से गांधी जी एवं अंबेडकर के बीच पूना समझौता जो है वो संपन्न हुआ था? तो यह हुआ था मदन मोहन मालवीय के प्रयासों से 26 सितंबर 1932 को पूना में गांधी जी और अंबेडकर के बीच एक समझौता हुआ, जिसको कि पूना पैक्ट कहा गया, पूना समझौता कहा गया। और अंबेडकर जी जो थे वो इसी समझौते के अंतर्गत हरिजनों के लिए एक पृथक प्रतिनिधित्व की मांग को वापस ले लिया और संयुक्त निर्वाचन के सिद्धांत को स्वीकार किया था। और इसी समझौते के द्वारा हरिजनों के लिए विधानसभा में सुरक्षित स्थान इकहत्तर से बढ़ाकर 148 कर दिया गया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, Madan Mohan Malviya. Next question कह रहा है कि निम्न में से कौन सा विषय जो है वो समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। देखिए समवर्ती सूची के अंतर्गत जनसंख्या नियंत्रण समाचार पत्र, हाँ ये आता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। लोक स्वास्थ्य नहीं, लोक स्वास्थ्य और स्थानीय शासन जो है ये राज्य सूची का विषय है, ठीक है। शिक्षा, हाँ शिक्षा तो है समवर्ती सूची का, लेकिन भू राजस्व जो है वो राज्य सूची का है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। समवर्ती सूची से याद रखिएगा, संविधान के लागू होने के समय समवर्ती सूची में सैंतालीस विषय थे, लेकिन वर्तमान में देखा जाए तो बावन विषय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता निम्न में से किसके द्वारा नहीं की जाती है, यह आपसे पूछ रहा है। देखिए संयुक्त अधिवेशन जो है वो संविधान के अनुच्छेद 108 में संसद में संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था की गई है, जो कि राष्ट्रपति के द्वारा बुलाया जाता है और उसकी अध्यक्षता जो है वो लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। अगर लोकसभा के अध्यक्ष नहीं रहेंगे तो लोकसभा का उपाध्यक्ष करेगा, अगर लोकसभा के उपाध्यक्ष भी नहीं रहेंगे तो राज्यसभा का उपसभापति करेगा, लेकिन राज्यसभा के सभापति के द्वारा कभी भी इसकी अध्यक्षता नहीं की जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 28, कह रहा है कि जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन संबंधी उपबंध जो है वो संविधान के किस अनुसूची में दिया गया है? तो यह दिया गया है संविधान की छठी अनुसूची में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, छठी अनुसूची में। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं पांचवी अनुसूची की, तो अनुसूचित क्षेत्रों एवं अनुसूचित जनजाति के प्रशासन संबंधी प्रावधान जो है वो संविधान की पांचवी अनुसूची में दिया गया है। अगर हम लोग बात करते हैं चतुर्थ अनुसूची की, तो चतुर्थ अनुसूची में राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्रों की राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का विवरण दिया गया है। और अगर तृतीय अनुसूची की बात करते हैं तो इसमें विभिन्न पदाधिकारियों द्वारा ली जाने वाली शपथ ग्रहण का उल्लेख जो है वो किया गया है। आगे कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है वह प्रदान किया गया है? तो यह किया गया अनुच्छेद 32 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 32 में संवैधानिक उपचारों संबंधी प्रावधान जो है वो किया गया है। इसके अंतर्गत एक्चुअली मौलिक अधिकार को प्रवर्तित कराने के लिए समुचित कार्रवाइयों द्वारा उच्चतम न्यायालय में आवेदन करने का अधिकार जो है वो प्रदान किया गया है। और इसी संवैधानिक उपचारों के अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा था। और इसी अनुच्छेद के तहत जो न्यायालय है वो पांच तरह की रीट निकालने की शक्ति जो है वो उसको प्राप्त है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, कह रहा है कि किस समिति के सिफारिश पर मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया था। देखिए मौलिक कर्तव्य को भाग चार क के अनुच्छेद इक्यावन क के तहत रखा गया है और सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा दस मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। फिर बाद में छियासीवां संविधान संशोधन होता है और ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को जोड़ा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C, Sardar Swaran Singh समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, कह रहा है राष्ट्रपति के संबंध में असत्य कथन की पहचान कीजिए। राष्ट्रपति जो है वो अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश जारी करता है, ये बिल्कुल सही है। अध्यादेश का प्रभाव सत्र शुरू होने से छः माह तक रहता है, ये गलत है क्योंकि छः सप्ताह तक रहता है, छः माह तक नहीं रहता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। फिर कह रहा है राष्ट्रपति किसी सार्वजनिक महत्व के प्रश्न पर उच्चतम न्यायालय से अनुच्छेद 143 के तहत परामर्श ले सकता है, ये सही है। फिर राष्ट्रपति सैन्य बलों का सर्वोच्च सेनापति होता है, ये भी बिल्कुल सही है। एक चीज अध्यादेश से याद रखिएगा, राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश तभी जारी किया जा सकता है जब संसद का सत्र नहीं चल रहा होता है। जब दोनों सदन सत्र में होते हैं तब राष्ट्रपति को यह शक्ति जो है वो नहीं होती है। अध्यादेश जो है वो राष्ट्रपति अनुच्छेद 123 के तहत जारी करता है और राष्ट्रपति जो है वो राज्य सूची के विषयों पर अध्यादेश जो है वो जारी नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, भारत का उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में अधिकतम कितने समय तक कार्य कर सकता है? तो देखिए भारत का उपराष्ट्रपति जो है वो राष्ट्रपति के रूप में अधिकतम छः माह तक कार्य कर सकता है अनुच्छेद पैंसठ के तहत। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, छः माह तक। और इस दौरान जो है वो राष्ट्रपति का चुनाव करा लेना जो है वो अनिवार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, कह रहा है निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। एक साइड राज्य दिए गए हैं, दूसरे साइड विधानसभाओं के सदस्यों की संख्या दी गई है। पंजाब 117 सही है, उत्तराखंड 90 ये गलत है। उत्तराखंड में विधानसभा के सदस्यों की संख्या जो है वो 70 है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, निम्न में से कौन सी प्रक्रिया जो है वो आयरलैंड के संविधान से नहीं लिया गया है? राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की व्यवस्था, ये बिल्कुल आयरलैंड की संविधान से अच्छा पूछ रहा है कि नहीं लिया गया है, हाँ तो ये तो लिया गया है। फिर कह रहा है राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन नहीं, ये दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। संसदीय विशेषाधिकार नहीं, ये भी ब्रिटेन से लिया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, बी और सी जो है वो आयरलैंड के संविधान से नहीं लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, भारत सरकार का सर्वप्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो वो होता है अटॉर्नी जनरल यानी कि महान्यायवादी, जिसका विवरण जो है वो अनुच्छेद 76 में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, attorney general. Bharat का महान्यायवादी जो होता है वो ना तो संसद का सदस्य होता है और ना ही मंत्रिमंडल का सदस्य होता है, लेकिन वह किसी भी सदन या अथवा उसकी किसी भी समितियां में उसे बोलने का अधिकार है, मत देने का अधिकार नहीं है। ये है अनुच्छेद 88 के तहत, ध्यान रखिएगा। अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति करते हैं और वह उनके प्रसाद प्रयत्न जो है वो पद धारण करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36, केंद्र एवं राज्य के बीच वित्तीय विवादों के निपटारे हेतु मुख्य एजेंसी है। देखिए यहाँ क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, वित्तीय विवादों के निपटारों हेतु, तो निपटारों हेतु कौन है? वो है सर्वोच्च न्यायालय। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सर्वोच्च न्यायालय। लेकिन अगर पूछ ले कि केंद्र और राज्यों के बीच जो वित्त के बंटवारा होता है, वित्त विवाद की बात नहीं, वित्त बंटवारा कौन करता है, तो वो वित्त आयोग होता है, जो कि संघ और राज्यों के मध्य वित्त के बंटवारे पर सिफारिश करता है। सर्वोच्च न्यायालय की अगर बात करते हैं तो सर्वोच्च न्यायालय का गठन संबंधी प्रावधान जो है वो अनुच्छेद 124 में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37, निम्नलिखित में से कौन राज्य जो है वो विधानमंडल का अंग नहीं होता है? तो विधानसभा, एडवोकेट जनरल, विधान परिषद और राज्यपाल। तो एडवोकेट जनरल नहीं होता है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C, advocate general. यह जो एडवोकेट जनरल होता है वो राज्य सरकार का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। अगर राज्य विधानमंडल की बात करते हैं तो राज्य विधानमंडल का जो निर्माण है वो राज्यपाल, विधान परिषद और विधानसभा से मिलकर होता है, और राज्य मंत्री परिषद जो होता है वो सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। एडवोकेट जनरल की अगर बात करते हैं तो आप लोग याद रखिएगा अनु, एक अनुच्छेद है अनुच्छेद 165। अनुच्छेद 165 में राज्य के महाधिवक्ता की व्यवस्था की गई है। इनकी नियुक्ति जो है वो राज्यपाल के द्वारा होती है और वो अपने पद पर राज्यपाल के प्रसाद प्रयत्न बने रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38, भारत ने हाल ही में किस अंतर सरकारी संगठन के साथ डिजिटल कार्य योजना 2022 को मंजूरी प्रदान किया है? तो यह किया है आसियान के साथ। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। इसका फुल फॉर्म होता है association of South East Asian nation, इस जिसकी स्थापना जो है वो 1967 में किया गया है और इसका मुख्यालय जो है वो जाकर्ता में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39, अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस जो है वो 26 जनवरी को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, 26 जनवरी को। इस दिवस को मनाने का जो मुख्य उद्देश्य है वो सीमा शुल्क मार्गदर्शन और समर्थन को बढ़ावा देना है। वहीं अगर बात करते हैं हम 15 मार्च की, तो याद रखिएगा 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है वो मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40, कह रहा है भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2021 में भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो इसमें भारत का स्थान जो है वो 85 है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 1। और न्यूजीलैंड, डेनमार्क और फिनलैंड ये तीनों जो है वो संयुक्त रूप से पहले स्थान पर रहा है और यह सूचकांक जो है वो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा जारी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41, आथाबास्का झील जो है वो किस देश में स्थित है? तो यह कनाडा में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, कनाडा में। याद रखिएगा ग्रेट बियर झील, ग्रेट स्लेव झील, विनिपेग झील ये सब भी जो है वो कनाडा में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत चोटी भारत में स्थित है? यहाँ आपसे पूछ रहा है एवरेस्ट, धौलागिरी, नंगा पर्वत, तिरिचमीर। देखिए एवरेस्ट की अगर बात करते हैं तो एवरेस्ट पर्वत शिखर तो नेपाल में स्थित है। धौलागिरी की अगर बात करते हैं तो ये भी नेपाल में स्थित है। तिरिचमीर की अगर बात करते हैं तो ये पाकिस्तान में स्थित है। बचा कौन? नंगा पर्वत जो कि भारत में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 43, नदियों के किनारे बसे नगरों में से कौन सा युग्म जो है वो सुमेलित नहीं है, यह आपको बताना है। रोम टाइबर नदी, ये बिल्कुल सही है। बर्लिन स्प्री नदी सही है। कीव नीपर नदी सही है। लिवरपूल राइन ये गलत है, क्योंकि इंग्लैंड का जो लिवरपूल है नगर है वो मर्सी नदी के किनारे बसा हुआ है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 44, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा जो है वो त्रिवेंद्रम और मदुरै के बीच संपर्क मार्ग प्रदान करता है? तो ये करता है सिनकोट दर्रा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी सिनकोट दर्रा। वहीं अगर थाल घाट की बात करते हैं तो थाल घाट जो है वो नासिक एवं मुंबई, भोरघाट की अगर बात करते हैं तो भोरघाट है मुंबई और पुणे, और पालघाट की अगर बात करते हैं तो कोयम्बटूर और कोचीन। आगे कह रहा है निम्नलिखित में से किस नदी का मुहाना जो है वो चिनाब नदी नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। देखिए ब्यास नदी जो है वो हरिके बैराज के निकट सतलज नदी में मिल जाती है और यह नदी जो है वो रोहतांग दर्रे के समीप ब्यास कुंड से निकलती है और कुल्ली घा कुल्लू घाटी से बहते हुए धौलाधर पर्वत को पार करके पंजाब के मैदान में पहुंचती है। बाद बाकी सतलज, झेलम और रावी नदी जो है उसका मुहाना चिनाब नदी है। यहाँ नहीं है पूछ रहा है तो आपका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए ब्यास नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46, कह रहा है ग्रीष्म ऋतु में होने वाले वर्षा को कहाँ पर आम्र वर्षा के नाम से जाना जाता है? तो यह जाना जाता है केरल में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ग्रीष्म ऋतु में जो केरल और कर्नाटक में होने वाली जो तूफानी वर्षा होती है उसी को आम्र वर्षा कहा जाता है। और आम्र वर्षा कहने के पीछे यही रीजन है क्योंकि यह आम की फसल के लिए अत्यधिक जो है वो लाभकारी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47, लाल मिट्टी के लाल रंग का कारण क्या है? तो लाल मिट्टी के लाल रंग का कारण है लौह ऑक्साइड की उपस्थिति। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, लौह ऑक्साइड की उपस्थिति। यह जो है वो अम्लीय प्रकृति की मिट्टी है और इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी होती है। यह मिट्टी जो है वो प्रायः उर्वरता विहीन बंजर भूमि के रूप में पाई जाती है और इसमें सिलिका और आयरन की बहुलता पाई जाती है और चूना का इस्तेमाल करके लाल मिट्टी की उर्वरकता जो है वो बढ़ाई जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, कर्नाटक का कोलार खान जो है वो किस खनिज हेतु प्रसिद्ध है? तो कर्नाटक की कोलार और हट्टी खाने जो है वो सोना के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, क्योंकि देश के अकेले स्वर्ण उत्पादन का लगभग 97 से 98% भाग जो है वो कर्नाटक से ही होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी सोना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वेज नहर जो है वो निम्नलिखित में से किसको मिलाती है? तो स्वेज नहर जो है वो भूमध्य सागर और लाल सागर लाल सागर को जोड़ती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए भूमध्य सागर और लाल सागर को। याद रखिएगा स्वेज नहर का जो निर्माण है वो 1869 में किया गया था और फिर 1956 में मिस्र के द्वारा इस नगर इस नहर का राष्ट्रीयकरण जो है वो किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, कह रहा है निम्नलिखित राज्यों में किसे भारत का कोहनूर कहा जाता है? तो भारत का कोहनूर जो है वो आंध्र प्रदेश को कहा जाता है, क्योंकि आंध्र प्रदेश के कोल्लूर की खान से ही विश्व प्रसिद्ध कोहनूर हीरा जो है वो प्राप्त किया गया था और इसी कारण इस राज्य को भारत का कोहनूर कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, Andhra Pradesh. Next है क्वेश्चन नंबर 51, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन एक जो है वो सदिश राशि नहीं है? सदिश राशि नहीं है कि मतलब वो अदिश राशि होगा, और वैसी राशि जिसमें केवल परिमाण होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, अदिश राशि कहते हैं। जैसे कि दाब, ताप, विद्युत धारा, द्रव्यमान, चाल, आयतन, कार्य, ऊर्जा, समय, ये सब क्या है, अदिश राशि है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, दाब। आगे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण जो है वो ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? माइक्रोफोन। तो हाँ ये बिल्कुल सही है, माइक्रोफोन ही जो है वो ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। सितार की अगर बात करते हैं तो यह यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में करता है। लाउड स्पीकर जो है वो विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में करता है। विद्युत मोटर जो है वो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53, कह रहा है भू अस्थायी उपग्रह पृथ्वी से लगभग कितनी ऊंचाई पर स्थापित किए जाते हैं? तो यह लगभग जो है वो छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question कह रहा है कि दिए गए विकल्पों में से कौन जो है वो प्राथमिक सेल के उदाहरण है? शुष्क सेल, हाँ ये है, वोल्टीय सेल भी है, डेनियल सेल भी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। देखिए प्राथमिक सेलों में ऊर्जा का रूपांतरण जो है वो सीधे रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में होता है। प्राथमिक सेल के अंतर्गत आने वाले सभी सेल जो है वो एक बार ही प्रयोग में लाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55, कह रहा है नाभिकीय रिएक्टर का निर्माण सर्वप्रथम किस देश में किया गया था? तो नाभिकीय रिएक्टर का जो निर्माण है वो सर्वप्रथम अमेरिका के शिकागो विश्वविद्यालय में एक प्रोफेसर थे एनरिको फर्मी, उन्हीं के निर्देशन में बनाया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, अमेरिका। नाभिकीय रिएक्टर की अगर बात करते हैं तो इस रिएक्टर में ईंधन के रूप में यूरेनियम और प्लूटोनियम का प्रयोग किया जाता है। रिएक्टर में मंदक के रूप में भारी जल या ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है और नियंत्रक छड़ के रूप में कैडमियम और बोरोन के छड़ का प्रयोग जो है वो किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56, ताप बढ़ाने पर चालक के विद्युत प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा? देखिए जैसे जैसे आप ताप बढ़ाएंगे विद्युत प्रतिरोध का मान जो है वो बढ़ेगा, लेकिन विद्युत चालकता अगर पूछेगा तो वो घटेगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, सेब में निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल जो है वो पाया जाता है? तो सेब में मौलिक अम्ल पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, मौलिक अम्ल। टार्टेरिक अम्ल की अगर बात करते हैं तो यह अंगूर में पाया जाता है। एसेटिक एसिड की अगर बात करते हैं तो यह सिरका में पाया जाता है और साइट्रिक एसिड की बात करते हैं तो यह नींबू में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन जो है वो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का उदाहरण है? तो देखिए वह ऐसा प्लास्टिक जो पहली बार गर्म करने पर मुलायम हो जाता है और उसे इच्छित आकार में ढाल लिया जाता है और पुनः गर्म करके मुलायम नहीं बनाया जा सकता, उसको थर्मोसेटिंग प्लास्टिक कहा जाता है। और बेकेलाइट, मेलामाइन ये सब जो है वो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के उदाहरण हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Bakelite. Next question है क्वेश्चन नंबर 59, कह रहा है कि सबसे अच्छा अस्परोधी यौगिक कौन है। ये जो एंटी नॉकिंग होता है, जैसे देखिए कोई ईंधन जो होता है जिसका अस्फोटन जो होता है वो अधिक होता है, उपयोग के लिए उचित नहीं माना जाता है, और वही अस्फोटन को कम करने के लिए ईंधनों में ये यौगिक जो है वो मिलाया जाता है, जिससे क्या होता है उसका अस्फोटन जो है वो कम हो जाता है। और सबसे अच्छा अस्फोटन रोधी यौगिक जो है वो टेट्राइथाइल लेड है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, tetraethyl lead. आगे कह रहा है डोलोमाइट जो है वो किस धातु का प्रमुख अयस्क है। तो डोलोमाइट हो गया, कैल्साइट हो गया, जिप्सम हो गया, ये सब जो है वो कैल्शियम का प्रमुख अयस्क है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, calcium. Next question है क्वेश्चन नंबर 61, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है वो सही सुमेलित नहीं है, ये आपसे पूछ रहा है। फाइकोलॉजी शैवालों का अध्ययन सही है, माइक्रोलॉजी कवकों का अध्ययन सही है, पोमोलॉजी फूलों का अध्ययन गलत है, पोमोलॉजी में फलों का अध्ययन कहा किया जाता है, एंथोलॉजी में फूलों का अध्ययन किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर 62, कह रहा है जीव द्रव द्रव में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है। तो जीव द्रव में सर्वाधिक जो है वो ऑक्सीजन पाया जाता है, फिर उसके बाद कार्बन, फिर हाइड्रोजन, फिर नाइट्रोजन। ऐसे अगर देखा जाए तो जीव द्रव का जो लगभग 90% भाग जो होता है वो जल होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, oxygen. Next question है क्वेश्चन नंबर 63, कह रहा है फिलोसफी जूलॉजिक नामक पुस्तक की रचना किसके द्वारा किया गया था। तो आपने नाम सुना होगा लैमार्क, जिन्होंने कि जैव विकास का सिद्धांत दिया था, तो वो यही सी इसी पुस्तक फिलोसफी जूलॉजिकल में 1809 में दिए थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, लैमार्क। आगे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन जो है वो थेलोफाइटा वर्ग का प्रतिनिधित्व नहीं करता है। तो थेलोफाइटा वर्ग का प्रतिनिधित्व कौन नहीं करता है? स्फेगनम नामक जो है वो नहीं करता है ये एक्चुअली। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A. Actually Thallophyta जो है वो वनस्पति जगत का सबसे बड़ा समूह है। इसके प्रमुख उदाहरण हैं शैवाल, जीवाणु, कवक, ये सब जो है वो थैलोफाइटा समूह के ही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, कह रहा है निम्नलिखित में से फल एवं उसके खाए जाने वाले भाग का कौन सा जोड़ा जो है वो सही सुमेलित नहीं है। सेब पुष्पासन सही है, काजू बीज पत्र सही है, नारियल मध्यभीति ये गलत है क्योंकि नारियल का खाने वाला जो भाग है वो भ्रूणपोष कहलाता है। अगर मध्यभीति की बात करते हैं तो पपीता जो होता है उसका मध्य फल भीति हम लोग खाते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question कह रहा है कि पेड़ पौधे वायुमंडल से किस विधि के द्वारा CO2 ग्रहण करते हैं। तो CO2 जो है वो विसरण विधि के द्वारा ग्रहण करते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question कह रहा है कि जलीय फंड जिसे जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है वो है, तो वो है एंजोला।
एंजोला जो है वो एक तैरती हुई जलीय फंड है जो कि शैवालों से मिलती जुलती है और यह एक जैव उर्वरक है जो कि धान की उपज को बढ़ाती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे कह रहा है कि छोटी आंत के आंतरिक दीवारों पर उंगलीनुमा संरचना पाई जाती है, वो क्या कहा जाता है? तो उसको बिली कहा जाता है। बिली जो है वो छोटी आंत में अवशेषण क्षेत्र को, जो अवशोषण वाला जो क्षेत्र होता है उसको बढ़ाने का कार्य करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, बिली। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इनमें से कौन सा पौधे की वृद्धि मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण है? तो केस्पोग्राफ, हाँ तो केस्कोग्राफ ही जो है वो पौधे की वृद्धि मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। क्रोनोमीटर की अगर बात करते हैं तो क्रोनोमीटर का उपयोग जो है वो पानी के जहाज़ों में सही समय का पता लगाने के लिए किया जाता है। और अगर कार्डियोग्राम की बात करते हैं तो इसके द्वारा हृदय गति की जांच की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 70, आयोडीन ब्लैंक के संश्लेषण के लिए आवश्यक है। तो आयोडीन जो है वो थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए आवश्यक होता है। थायरॉक्सिन जो होता है वो हार्मोन जो होता है वो वसा, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के उपचय में को बढ़ाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, थायरॉक्सिन। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं साइटोकाइनिन की, तो साइटोकाइनिन कोशिका विभाजन, कोशिका विस्तारण और विभेदन को बढ़ाता है। और एड्रेनालिन की अगर बात करते हैं तो यह हार्मोन जो है वो मेडुला से स्रावित हार्मोन का अधिकांश भाग होता है और यह हार्मोन जो है वो डर और मानसिक तनाव एवं व्यस्तता की अवस्था में अत्यधिक स्रावित होने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन एक जो है वो मछली है? तो समुद्री घोड़ा जो है वो एक प्रकार की मछली है जो कि समुद्र में पाई जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे है कि ओलिव रिडले टर्टल के संरक्षण हेतु परियोजना किस अभयारण्य में चलाई जा रही है? तो यह उड़ीसा का जो भीतरकनिका वन्यजीव अभयारण्य है उसी में चलाया जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। याद रखिएगा नंदनकानन वन्यजीव अभयारण्य में भी एक घड़ियाल परियोजना जो है वो संचालित की जा रही है। आगे है बधावन आर्द्रभूमि किस राज्य में है? तो बधावन आर्द्रभूमि गुजरात में स्थित है। यह आर्द्रभूमि जो है वो पक्षी अभयारण्य के रूप में प्रसिद्ध है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Gujarat. Next है कि विश्व प्रवासी पक्षी दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो विश्व प्रवासी पक्षी दिवस जो है वो 8 मई को मनाया जाता है। वहीं अगर और ऑप्शंस की बात करते हैं तो 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है, 18 मई को विश्व संग्रहालय दिवस मनाया जाता है और 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय क्षेत्र जो है वो हॉट स्पॉट के रूप में चिन्हित किया गया है? देखिए भारत में मेनली दो क्षेत्रों को हॉट स्पॉट के रूप में चिन्हित किया गया है, एक है पश्चिमी घाट और एक है पूर्वी हिमालय क्षेत्र। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, पश्चिमी घाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76, भारत का प्रथम दूरदर्शन केंद्र कहाँ स्थापित किया गया था? तो भारत का प्रथम दूरदर्शन केंद्र जो है वो नई दिल्ली में स्थापित किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, नई दिल्ली। याद रखिएगा देश में पहली बार दूरदर्शन में रंगीन कार्यक्रमों का प्रशासन प्रसारण जो है वो 15 अगस्त उन्नीस सौ बिरासी को हुआ था।
आगे है कि भारत में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र है, तो भारत में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र है पश्चिमी घाट। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, पश्चिमी घाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन जो है वो सुमेलित नहीं है। एक साइड संगठन है, दूसरे साइड मुख्यालय दिए गए हैं। गैट जिनेवा ये बिल्कुल सही है, एसियान जाकर्ता सही है, नाटो ब्रुसेल सही है, इंटरपोल लंदन ये गलत है क्योंकि इंटरपोल का मुख्यालय जो है वो पेरिस में स्थित है, जिसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन और इसकी स्थापना हुई थी 1923 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79, विश्व में सर्वाधिक निर्वाचक संख्या वाला देश कौन है? सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश चीन है, लेकिन सर्वाधिक निर्वाचक संख्या वाला जो देश है वो भारत में है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, भारत। आगे कह रहा है कि न्याय दर्शन के संस्थापक कौन थे? तो न्याय दर्शन के संस्थापक थे महर्षि गौतम। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, महर्षि गौतम। याद रखिएगा, न्याय दर्शन महर्षि गौतम, योग दर्शन पतंजलि, सांख्य दर्शन कपिल मुनि, पूर्व मीमांसा जैमिनी और उत्तर मीमांसा बदरायन। क्लियर है। इसके आगे 80 से 100 जो है वो मैथ्स का क्वेश्चन है। मैथ्स का क्वेश्चन जो है वो पीडीएफ के लास्ट में मैं, मैं अटैच कर दिया हूँ, साथ ही साथ उसके सॉल्यूशन भी जो है वो पीडीएफ के लास्ट में अटैच है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आप टेलीग्राम ग्रुप या WhatsApp Group join कर सकते हैं, उसका लिंक जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, या फिर टेलीग्राम में जाकर आप सर्च कर सकते हैं अब पढ़ेगा इंडिया, वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इसका पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.